ग्यानवापी में जबसे पूजापाच शिरू हुआ है तब से हर रोज नई सियासत हो रही है। इसी बेच हिंदुपक्ष के वकील सुभाश नंदन चत्रुवेदी का पूजापाच को लेकर बड़ा बयान सामने आया है। वर्सों से उनके कपजे में रहा है पूजापाच तमाम धार्मिक क्रियाएं होती थी रागभोग होता था। उसको पुनह बहाल किया जाए। इस अंदर में 31 जनवरी को मानी जिला कोड का आदेश आया था। जिसमें आदेश दिया गया था कि जो 1993 तक जो इस्तिती थी जिलाधिकारी को रिशीवर बनाया था कहा था रिशीवर को उन्होंने आदेशित किया था कि ये एक सब्ता के अंदर इसको कम्प्लाइन कर दीजे तो ततकाल जो एक 30 को चुकी आया तो एक तारिक को जो है जिलाधिकारी के नित्रुत्म में चुकी आदेश उनी को था उन् इसलिम पर अंजमा नित्जामिया की तरफ से प्रात्ना पत्र जो कि जिला जज उस दिन रिटायर हो गए इसलिए डीजे फर्स्ट जो है कारवाहक जिला जज है उनकी अदालत में उन्होंने दिया कि अब चुकि प्रमाणित कापी नकल वगेर निकलवाने में दस्तावेजी जो प्रोसेस है उसको पूरा करने में समय लगेगा इसलिए 15 दिन तक इस पूजा पार्ट जो कंप्लाइंट जिला दिकारी द्वारा किया गया है इसको ततकाल 15 दिन के लिए रोग दिया जाए ताकि हम लोग अपनी अपिल उपर हाई कोर्ट में करें मुस्लिम पक्ष का जबकि हाई कोर्ट में जा चुके हैं वहां भी सुनवाई चल लगातार चल लगा आज इसी संदर्व में सुनवाई होनी है मुस्लिम पक्ष ने अपनी मांग रखी है कि पूजा पार्ट को 15 दिन के लिए रोग दिया जाए अब हम लोग की तैयारी जब फिर सुनने के बाद आपत्ती लगाया जाएगा हमनों के आपत्ती लगे उसमें और चुकि पूजा पाट रागवोग सुरू हो गया है इसलिए उसमें रोखने का कोई सवाली नहीं हाई कोर्ट आप गए हैं हाई कोर्ट में हेरिंग कल भी हुई थी परसो भी हुई थी और लेए इसलिए घबलाना नहीं चाहिए अब चुकि 1993 तक जो पूजा पाट राग वो होता था वो पुना सुरू हो गया है कोर्ट के आदेश से और इंतजार करें हाई कोर्ट के आदेश काब